Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। कल Bank Nifty के ऊपर मैं आपको थ्री लेवल्स की एनालिसिस दिया था। पहला लेवल था 41611, दूसरा लेवल था 41373, तीसरा लेवल था 41223। एंड आपको ये भी बताया, अगर कल का लाइव मार्केट, यानी मैं आज की बात कल किया था, लाइव मार्केट अगर ओपन गैप अप हो रहा है, क्लोजिंग देते हुए लेवल ब्रेक कर रहा है, तो ही हम लोग सीई पे बैठेंगे, वरना इस ब्रेकडाउन लेवल पे भी क्लोजिंग दे रहा है तो सीई पे बैठेंगे। कहीं पर भी देख सकते हो आज सीई के या लेवल ब्रेकडाउन के ऊपर क्लोजिंग नहीं दिया, डायरेक्ट नीचे क्लोजिंग देने के बाद कंप्लीट डायरेक्ट फॉल, जिधर ब्रेकडाउन लेवल ब्रेक होते ही और फॉल करेगा बताया, उसी तरीके से फॉल होके बैठा है। अभी ये तो हो गई कल की एनालिसिस जो आज हमारी सक्सेस हुई है। अभी हमें कल Three Nov में कैसे हम लोग काम करना है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। हर बार मैं कैंडल चार्ट एनालिसिस करता हूँ तो इस बार मैं टेक्निकल से जाना चाहता हूँ, उसके पीछे रीजन भी बताता हूँ। मैं टेक्निकल जाना इसीलिए चाहता हूँ बिकॉज आज डबल ओवरसोल्ड हुआ है। पहला ओवरसोल्ड यहाँ पे हुआ है, दूसरा ओवरसोल्ड यहाँ पे हुआ है। इसका मतलब ये है कि इम्प्रॉपर बाइंग हो रही है। दूसरा, अभी हम देखो क्लब हुआ, ठीक है, क्लब होने के बाद यहाँ पे फाइनल रैली आनी चाहिए, ओवरबॉट नहीं हुआ, that's why completely pressure on selling देखने को मिला। जिधर क्लबिंग में कल भी हमें इमीडिएट बाइंग ऐसे भागता हुआ देखने को नहीं मिलेगा। कल का लाइव मार्केट मेरे हिसाब से साइडवेज होते हुए धीरे धीरे बढ़ेगा, मेरे हिसाब से साइडवेज होते हुए धीरे धीरे बढ़ेगा। तो अगर मैं टेक्निकल देखूं तो अभी भी निफ्टी बैंक डेंजर जोन में ही है, जिसका हम लोग ओनली ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन पकड़ के ही ट्रेड कर सकते हैं। तो आज का जो ब्रेकआउट प्रोवाइड किया है वो ब्रेकआउट ये है, आज का सप्लाई जोन है दोस्तों, अच्छे से याद रखो ये सप्लाई जोन है आज का, ये वाला। कल इंपॉर्टेंट समझ के चलो, इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट लेवल्स समझ के चलो, ये वाले सप्लाई जोन है ये, ठीक है। अभी यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हम लोगों को एक ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे देखने को मिला, यहाँ पे एक सप्लाई जोन है, ठीक है। फाइनल ब्रेकडाउन ये एंड फाइनल ब्रेकडाउन का ट्रेडेड वैल्यू, ये निफ्टी बैंक हमें दे रहा है लेवल्स, जिधर इंपॉर्टेंट लेवल्स कौन सी है हमें वो पहले पहचानना है। इंपॉर्टेंट लेवल ये है, इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पे आज इंपॉर्टेंट लेवल चार है। एंड ये आपको फाइनल ब्रेकआउट पता ही है, अगर ब्रेकआउट लेवल ब्रेक होता है तो मार्केट नीचे कंप्लीट फॉल करता है। तो कल के लाइव मार्केट में हम लोगों को अगर निफ्टी बैंक ये वाला लेवल 41,205 41,141 के बीच में सस्टेन करता हुआ दिखा या इन लेवल्स को ब्रेक करते कैंडल क्लोजिंग देता हुआ दिखा तो हम लोगों को 41,312 तक जाता हुआ दिखेगा। अगर ये भी लेवल कंप्लीट ब्रेक कर रहा है तो 41,225 तक का लेवल हम लोग पकड़ के चल सकते हैं, बिकॉज ऑलरेडी शार्प सेलिंग हम लोगों को देखने को मिला दोस्तों, शार्प सेलिंग देखने को मिला। जब शार्प सेलिंग में कौन सा भी स्टॉक हो या इंडेक्स, वो चाहता है सपोर्ट, सपोर्ट वो अपने फाइनल ब्रेकआउट पे भी दे ये वाला लेवल ब्रेक करके, या सपोर्ट वो यहाँ से भी लेके चले। पर ऑलरेडी एक सप्लाई जोन बना है, इसका मतलब नीचे भी जाके ऊपर जाए या ऊपर भी जाके नीचे आए, सप्लाई जोन को तो उसे एक बार टच करना है। अब जो होगा कल देखा जाएगा दोस्तों। एंड ये मेरा telegram channel है, आपने अभी तक telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए, जिधर मैं अपने telegram channel में with technical analysis calls provide करता हूं दोस्तों। जो टेक्निकल एनालिसिस देता हूं उसी टेक्निकल एनालिसिस पे कॉल्स प्रोवाइड करता हूं। अगर आप अभी तक ज्वाइन नहीं किए हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए।